नमस्कार, आप देख रहे हैं halla bol, आपके साथ मैं हूं Anjana Om Kashyap. इस बार इस बात के लिए खुश रहिए कि कम से कम रोजगार पर चर्चा हो रही है, वरना अक्सर पिछले चुनाव में हम लोग बहस करते थे इधर उधर की बातों पर, किसने किस पर क्या कह दिया। लेकिन हाँ, प्रधानमंत्री के परिवार पर सवाल के बाद परिवारवाद की राजनीति पर बहस जरूर शुरू हो गई है और वो बहस देश में लोकतंत्र में होनी भी चाहिए। दरअसल लालू प्रसाद यादव, बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के पिता, आरजेडी के बड़े नेता, जिन्होंने ये प्रश्न पूछा कि पीएम अपने संतान का हिसाब किताब दें, और उसके बाद से पीएम ने कह दिया कि परिवारवादी पॉलिटिक्स करने वाले नेता तो मुझसे अब मेरे परिवार के बारे में पूछ रहे हैं, ये देश मेरा परिवार है। बीजेपी ने मौका लपका और उसके बाद से अभियान की शुरुआत कर दी, मैं हूं मोदी का परिवार। तो एक तरफ परिवार, परिवारवाद, तो दूसरी तरफ रोजगार। Rahul Gandhi कह रहे हैं कि 30 लाख सरकारी नौकरियां वो देंगे अगर वो सत्ता में आते हैं। और इसी के साथ आ, चीटिंग यानी नकल के खिलाफ एक गैर नकल कानून वो लेकर आएंगे, क्योंकि ये वो मुद्दा है जो युवाओं को भी छूता है, देश भर में प्रभावित करता है। सबसे पहले तालियों के साथ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। गौरव भाटिया जी, राष्ट्रीय प्रवक्ता बीजेपी के, तालियों के साथ स्वागत कीजिए इनका। अभय दुबे जी, राष्ट्रीय प्रवक्ता कांग्रेस पार्टी के, तालियों के साथ इनका स्वागत कीजिए। अरविंद वाजपेयी जी, प्रवक्ता एलजेपी के, रामविलास गुट के, और डॉक्टर नवल किशोर प्रवक्ता आरजेडी के। इससे पहले कि लेकिन हम चर्चा की, आज ऊर्जा बहुत है, बहुत अच्छी बात है, तालियां तालियां देर तक बज रही हैं, बहुत सारे इनमें फर्स्ट टाइम वोटर्स भी हैं, उनसे भी चर्चा करेंगे। पहले आपको जल्दी से सुना देते हैं किसने इस मुद्दे पर क्या कहा है, रोजगार की गारंटी कैसे Rahul Gandhi दे रहे हैं, परिवारवाद पर क्या कहा लालू प्रसाद यादव ने, और पीएम ने कैसे उस मुद्दे पर पूरे देश की जनता को अपना परिवार बना लिया।
एक सौ चालीस करोड़ उनका परिवार अब सूझ रहा है, परिवार है, तो आप सबको बोलो कि बाल छिलवावे। मरने के बाद जो मर गए, तुम्हारी माता जी का देहावसान हो गया, उसके बाद श्राद्ध का जो रस्म है तेरह दिन पर जो होता है, वो तो कुछ नहीं किया।
मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि हिंदुस्तान के युवाओं के लिए, आदिवासी युवाओं के लिए, पिछड़े वर्ग, दलित, गरीब, जनरल कास्ट के युवाओं के लिए कांग्रेस पार्टी क्या करने जा रही है। सरकार में आने के एकदम बाद हमारा पहला काम होगा कि 90 परसेंट को 30 लाख सरकारी नौकरियां हम दे देंगे।
नेताजी, हम लोगों के बारे में कुछ सोचिए।
क्या सोचना बताओ?
अरे अब नौकरी वोकरी मिल नहीं रही है।
नौकरी नहीं मिल रही, पेपर लीक हो जा रहे हैं।
नौकरी तभी मिलेगी जब एक व्यक्ति को बेरोजगार कर दोगे दिल्ली वाले को।
जिंदाबाद भैया, जिंदाबाद भैया, जिंदाबाद।
बहस की शुरुआत कर देते हैं। गौरव भाटिया जी, पहला सवाल आप ही से है और वो प्रश्न ये है कि परिवार पर, परिवारवाद पर आप बहस ले जा रहे हैं, वो कह रहे हैं आप एक इमोशनल कार्ड खेल रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भावनात्मक तरीके से देश की जनता को अपनी तरफ करना चाह रहे हैं, जबकि विपक्ष, खासतौर पर कांग्रेस पार्टी, Rahul Gandhi रोजगार की बात कर रहे हैं।
देखिए, आपने दिखाया किस तरह से गाली दी गई आदरणीय प्रधानमंत्री जी को। आप कह रही थी ये इमोशनल कार्ड है, मैं समझता हूं कि ये आत्मसम्मान की बात है। हमारे देश को नरेंद्र मोदी जी ने अपनी खून पसीने से सींचा है, 24 घंटे काम किया है पिछले 10 साल। उनको कोई गाली दे तो ये हमारे लोकतंत्र का अपमान है, यहां जो जनता बैठी है उसका अपमान है, और भारत ये सहेगा नहीं, सबसे स्पष्ट कह दूं। दूसरी बात मैं आपको बताता हूं, एक पार्टी है भारतीय जनता पार्टी जो पूरे देश को अपना परिवार मानती है, और यहां जो वंशवादी हैं, ये परिवार गांधी परिवार हो या यादव परिवार हो, उसको ही पूरा देश मान लेते हैं। अब जनता किसके साथ खड़ी होगी? वो खड़ी होगी ऐसे भारतीय जनता पार्टी के साथ जो देश को ही सर्वोपरि समझती है। तीसरी बात मैं अंजना जी आपसे बताऊं, जिस जिसने दी है मोदी जी को गाली, जनता ने कर दी है उसकी झोली खाली, फट गई, जीरो मिला और इनका भी अंडा आएगा। आप देखिएगा क्यों आएगा, क्योंकि आप गुणवत्ता पे सवाल पूछिए, आप रोजगार का मुद्दा उठाइए, आप राष्ट्र सुरक्षा का उठाइए, लेकिन जब आप प्रधानमंत्री जी को गाली दें, आप हिंदुओं को गाली दें, आपके खुद की गाड़ी का इंजन नहीं है और आप बता रहे हैं कि नहीं मोदी जी ने ये खराब किया वो खराब किया। अरे मोदी जी की संतान है कि नहीं है, ये लालू जी ने कहा ना। मैं आपको एक बात बताता हूं, ये वो पार्टी है जो जानवरों का चारा खा गई और 5 बार दोष सिद्ध है लालू प्रसाद यादव भ्रष्टाचार करने के लिए, और जब उन पे भ्रष्टाचार का आरोप लगा, उनको मौका मिला किसी पिछड़े समाज के व्यक्ति को मुख्यमंत्री बना दे, तो उनको कोई नहीं मिला, उनको मिली राबड़ी देवी, पांचवी पास नहीं है। वो जनता का भला क्या करेंगी? अरे आपका कोई भला करेगा तो वो नरेंद्र मोदी जी करेंगे, जिन्होंने दिखाया असंभव को संभव कर देंगे।
और वो कितना पास है?
और यूक्रेन से, रूस से हम लोग के भारतीय वापस आ गए, कोविड समय में भारतीय वापस आ गए, और 8 सैनिक जो कतर में थे फंसे हुए, ये तंज कसते थे कब लाओगे उनको वापस भी कोई लाया है, उस व्यक्ति का नाम नरेंद्र मोदी है।
अभय दुबे जी, एक तो रोज़गार के मुद्दे पर समझाइएगा, क्योंकि हिमाचल प्रदेश का एग्ज़ाम्पल है जहाँ पर एक लाख सरकारी नौकरी की बात प्रियंका जी ने की थी और जब नौकरी देने की बात आई तो फिर सुक्खू साहब कह रहे हैं कि हम नौकरियों का सृजन करेंगे। तो एक टाइमलाइन तो होना चाहिए ना कि नौकरी कब तक देंगे अगर तीस लाख प्रॉमिस कर रहे हैं।
हाँ।
दूसरा हिस्सा इसी प्रश्न का, क्या आपको लगता है ये सवाल ठीक है कि प्रधानमंत्री से पूछा जाए कि तुम्हारा संतान क्यों नहीं हुआ, तुम्हारा, तुमने दाढ़ी क्यों नहीं बढ़ाई, तुमने बाल क्यों नहीं कटवाया, क्या ये मुद्दा है देश का?
अंजना जी भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता अक्सर कहा करते हैं कि प्रधानमंत्री जी अठारह अठारह घंटे काम करते हैं। अरे जब सरकार छह घंटे सोती है तभी हिंदुस्तान की तरक्की होती है। अठारह घंटे जाग कर काम किया तो बे, आकंठ बेरोजगारी, महँगाई, आसमान छूती महँगाई की आग में झोंक दिया। खून का जो परिवारवाद है, प्रधानमंत्री जी के लिए को महिमा मंडित करते हुए कह रहा हूँ कि खून का घुट पिया है अंदर से लहू लुहान हूँ, खून का घुट पिया है अंदर से लहू लुहान हूँ, जार जार हूँ, मैं प्रधानमंत्री मोदी का परिवार हूँ। महँगाई की आग में झुलसा हुआ, बेरोजगारी के भंवर में उलझा हुआ, बलात्कारियों को सत्ता की सरपरस्ती से शर्मसार हूँ, मैं मोदी जी का परिवार हूँ। अग्निवीर की विवशता का व्याख्यान हूँ, मणिपुर की नग्न दास्तान हूँ, जीप से कुचला हुआ किसान हूँ, लीक पेपर का इम्तिहान हूँ, सड़कों पर पीटा गया पहलवान हूँ। हाँ जी, मैं मोदी जी का परिवार हूँ। यही तो परिवार की पूरी परिभाषा है प्रधानमंत्री जी मोदी जी आपके। मैं पूछना चाहता हूँ प्रधानमंत्री जी, आपने बात की 140 करोड़ लोगों की, लेकिन फायदा कितनों को पहुँचाया? 140 लोगों को। मुट्ठी भर धन्ना सेठ हिंदुस्तान में 1600 करोड़ रुपए रोज कमाए और आपकी सत्ता की सरपरस्ती में सत्ताईस रुपए किसानों की आमदनी हो जाए तो बताइए कि आप किसान परिवारों का प्रतिनिधित्व करते हैं। जब उनकी राह में कील और कांटे बिछाते हैं, जब पीछे से सिर में गोली मार देते हैं, तो आप किसान परिवारों का प्रतिनिधित्व नहीं करते प्रधानमंत्री जी। आप जब 12 करोड़ लोगों के रोजगार के अवसर छीन ले, चौरासी करोड़ लोगों की आमदनी कम कर दें और 60 प्रतिशत आमदनी हिंदुस्तान की सिर्फ 5 प्रतिशत धन्ना सेठों के पास चली जाए, तो आप देश के उन नागरिकों का प्रतिनिधित्व नहीं करते प्रधानमंत्री जी। आप उन बेटियों का प्रतिनिधित्व नहीं करते जो देश का गौरव है, जो गोल्ड मेडल जीत कर लाई प्रधानमंत्री जी, और सड़कों पर आप तड़पा तड़पा कर उन्हें मारते हैं, तब आप उस नारी प्रजाति का प्रतिनिधित्व नहीं करते प्रधानमंत्री जी। मणिपुर में हमारे जो सैनिक अपनी शहादत देने को आतुर हैं, उनके परिजनों को नग्न अवस्था में घुमाया जाए और 50 दिन तक आप मौन साधे रहे, तो आप मणिपुर के लोगों का प्रतिनिधित्व नहीं करते प्रधानमंत्री जी। आप कश्मीर में जब एक के बाद एक राहुल भट्ट से लेकर रजनी बाला से लेकर टारगेटेड किलिंग हो और आपकी चिड़िया उनके नाम पर ट्वीट तक नहीं करे प्रधानमंत्री जी, तो आप उनका प्रतिनिधित्व कश्मीर के लोगों का नहीं करते।
मैं उत्तर दे सकता
लद्दाख के हजारों लोग सड़कों पर हैं और अपने राज्य की मांग कर रहे हैं प्रधानमंत्री जी, अपने आरक्षण की मांग कर रहे हैं प्रधानमंत्री जी, और आप सुध नहीं लेते तो आप लद्दाख के परिवार का प्रतिनिधित्व नहीं करते।
अभय जी, अभय जी आप बोलते बहुत अच्छा है, लेकिन कभी आपने सोचा जनता चुनती क्यों नहीं है आप लोगों को?
सियाह रात नहीं लेती नाम ढलने का, यही तो वक्त है सूरज तेरे निकलने का।
मैं जानता हूं Rahul Gandhi जी जिस दृढ़ इच्छा शक्ति के साथ सड़कों पर निकले हैं, भारत को जोड़ने के लिए सत्ता की भूख नहीं है, लेकिन वो हर संभव कोशिश कर रहे हैं कि भारत के नागरिकों को न्याय मिले और नौकरी।
मैं उत्तर देना
अकेले मंत्रिमंडल के डिपार्टमेंट के नौ लाख सत्तानवे हजार पद खाली हैं। जितने प्रीमियम एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं, मेडिकल संस्थान है, स्कूल है, तीस लाख पद खाली हैं। आप कल्पना कर सकते हैं छब्बीस प्रतिशत हिंदुस्तान के सरकारी संस्थानों में अगर पद खाली है तो
अंजना जी उत्तर देना
अरे अरे
गवर्नेंस के मॉडल का क्या
चाहूँगा।
अरे अरे अरे।
होगा, आपके अधिकारों का क्या होगा बताइए।
आपने लीडरशिप क्रेडिबिलिटी पे कुछ नहीं बोला। सर मेरा सवाल था आप लोग क्यों नहीं जीत पा रहे? वो कह रहे हैं कि इंजन ही नहीं है आपके ट्रेन में।
नहीं देखिए, जीत जीत का क्राइटेरिया क्या है? हम
कौन है, किसके किसके नेतृत्व में चुनाव लड़ रहे हैं? क्योंकि अब तो देखिए ममता जी भी सीट शेयरिंग नहीं करने वाली,
तो उत्तर भारत में एक बार इधर भी तो निगाह डालिए, कौन दिखाई दे रहा है
तो उधर तो जो भी है
मैं
वो दे दिख, मैं बताता हूं, एक मिनट बस
सारे
उत्तर दे देता हूँ
इनको सुनना
लड़ रहे हैं।
उत्तर भारत।
चाहिए। अजीत दादा पवार, जिस पर प्रधानमंत्री जी तीन दिन पहले सत्तर हजार करोड़ के घोटाले का आरोप लगाते वो अजीत दादा पवार, ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, ये देखिए
वो उत्तर भारत में कब आ गए? आपको बोलेंगे कि आप बीजेपी पर ऐसे लिखिए, इनको बोलेंगे आप कांग्रेस पर ऐसे लिखिए।
नहीं, आप उसके जब मैं उत्तर दे लूं, अपने जो प्रश्न हो या जनता के हो, मैं देने ही आया हूं, मैं उत्तर जरूर दूंगा।
ठीक ठीक है, छोटा सा जवाब, इसके बाद आप लोग प्रश्न तैयार रखें।
देखिए, सबसे पहले इन्होंने बात करी अंधेरा ही अंधेरा है, यही कांग्रेस का हाल है। और फर्क मैं आपको बताता हूं कि भाजपा और कांग्रेस में क्या है। हमारे यहां इलेक्शन कमेटी की बैठक हुई, चार बजे तक मंथन हुआ, संवाद हुआ, बातचीत हुई, उसके बाद जो है हमने चिन्हित किया कि कौन प्रत्याशी। कांग्रेस पार्टी में बैठक हुई, वहां पे एक बड़ा सा स्क्रीन लगाया गया और बताया गया कि Rahul Gandhi आएंगे, वर्चुअली ज्वाइन करेंगे। और सुबह रात शाम से स्टार्ट हुई और सुबह हो गई, लेकिन Rahul Gandhi नहीं आए और वो बैठक खत्म हो गई। ये गंभीर ही नहीं है। और इसीलिए मैं एक पंक्ति कहूंगा, नेहरू जी कह गए इंदिरा से ऐसा पोता आएगा, कैंपेनिंग करेगा कांग्रेस की, भाजपा को जितवाएगा। ये हर अब अब मैं दो बातें जो है बड़ी प्रखरता से आपको बताता हूं। देखिए, रोजगार की बात होती है। सबसे पहले मुझे याद है 2019 का चुनाव, अब होगा न्याय, पूरे भारत में बेरोजगारी है। ये बात अलग है कि Rahul Gandhi बेरोजगार हो गए हैं, वो अलग बात है, लेकिन हमने क्या किया ये हमारी जिम्मेदारी है बताने की। तो रोजगार पे मैं बताता हूं, जो सबसे बड़ी हमारी उपलब्धि है वो ये है, चौवालीस करोड़, चौवालीस करोड़ हमने मुद्रा योजना में रोजगार के अवसर पैदा किए लोन देके। और जो ईपीएफओ डेटा आया है दस साल का पिछले, उसमें करीब पंद्रह से सोलह करोड़ नए जो है अकाउंट खुले, इसका मतलब नई नौकरी लगी है।
140 करोड़ से ज्यादा ना हो जाए, देखना, हाँ ध्यान रखना, ये संख्या मतलब देश की आबादी से ज्यादा ना हो जाए।
तीस, भाई साहब कोई दिक्कत नहीं है, आप, आप अपनी सीटें गिनो, सारी गिनोगे तो भी अंडा ही आएगा, ऑमलेट बनाना कुछ नहीं होने वाला आपका।
एवरेज एवरेज अट्ठाईस अट्ठाईस हजार रुपए
अरे बीच में मत ठोकिए, देखिए
अच्छा बीच
मुद्रा में लोन दिए
अंजना जी ये
में बीच में मैं
एवरेज।
गलत बात हो जाती है, धैर्य होना चाहिए, धैर्य।
जवाब, एक कमेंट आपने किया हाँ नहीं, लेकिन ए, एक प्रश्न मैं बीच, बीच में पूछ लूं।
और हाँ प्लीज पूछिए।
नौ लाख सेवेंटी नाइन हजार मतलब उनासी हजार तीन सौ सत्ताईस ये केंद्र के विभागों में रिक्त पद है, सरकारी नौकरियों की मैं बात कर रही हूँ। एटॉमिक एनर्जी में नौ हजार चार सौ साठ, डिफेंस सिविल में दो लाख चौसठ हजार, गृह मंत्रालय एक लाख तिरतालीस हजार, डाक विभाग नौ लाख नौकरियां रिक्त है, उसमें आप भर्ती नहीं कर रहे, रेलवे दो लाख चौरानवे हजार, राजस्व विभाग में अस्सी हजार।
अब मैं उत्तर,
संसद में सरकार का जवाब मेरा स्रोत है, क्यों?
मैं सर झुका के बड़ी विनम्रता से आपकी बात का उत्तर देता हूं। सबसे पहले रिक्त पद क्यों है हमें ये पता होना चाहिए। तमाम बार ऐसा होता है कि न्यायालय में मामला जाता है और उसके बाद रोक लग जाती है अंजना जी, और जब तक वो फैसला नहीं होता आप नियुक्ति नहीं कर सकते। लेकिन आंकड़ा ये भी है, नरेंद्र मोदी जी ने कहा पिछले एक साल में रोजगार मेला लगेगा, करीब साढ़े सात लाख नई सरकारी नौकरियां हमने केंद्र सरकार ने दी हैं। और आंकड़ा ये भी है, जो पीएलएफएस का लेटेस्ट डेटा आया है, बेरोजगारी दर पिछले तीन साल में सबसे नीचे 3.2 परसेंट पे आई है, आंकड़ा ये भी है। मैं एक बात कहूंगा, हो सकता है कि युवाओं को हमसे उम्मीद हो और हम उस उम्मीद को पूरा करने में थोड़ा कमी रख दें, लेकिन हम ईमानदारी से काम कर रहे हैं और ये बात सत्य है कि तीसरी बार भी मोदी जी आएंगे और ये अनएम्प्लॉयमेंट रेट जीरो पे आएगा और हर युवा के पास नौकरी हो। हम संकल्पबद्ध हैं, प्रतिबद्ध हैं।
चलिए गौरव जी, अब जल्दी से आपके पास नवल जी आते हुए, वो नंबर्स नौकरी पर दे रहे हैं, ये भी रोजगार पर पूछ रहे हैं, आपने परिवार वाला ये मामला क्यों उठाकर ऐसे, क्या ये राजनीतिक दिवालियापन नहीं है? आपको लगता है इस देश की जनता को रत्ती भर इस सवाल में इंटरेस्ट है कि पीएम की फैमिली में कौन क्या है नहीं है? ये सवाल लालू जी पूछे इतने बड़े मंच से जहां पर इंडिया गठबंधन के साथी मिल रहे थे, क्यों उन्होंने थाली में सजा के एक मुद्दा बीजेपी के हाथ में दिया?
देखिए, ऐसी कोई बात नहीं है। सच पूछना अगर गुनाह है या सच पूछना अगर भ्रमित करने का बात है तब तो एक अलग बात। उन्होंने सवाल संतान पे पूछा था, वो परिवार पे ले गए और पूरा भारतीय जनता पार्टी के नेता जो थे वो मोदी का परिवार कहने में व्यस्त हो गए। लेकिन यह तो बात सच है ना कि जिनका भी संतान है, वो चाहे अमित शाह जी का हो, चाहे राजनाथ सिंह का जी का हो, चाहे कल्याण सिंह जी का हो, चाहे सिंधिया परिवार का हो, सबका परिवार तो राजनीति में है। वो बार बार ये बात आज से नहीं, जब से आए हैं तब से कह रहे हैं वंशवाद, परिवारवाद। लेकिन हमने तो गौरव भाटिया जी का जवाब एक नौकरी पे है, सत्रह साल बिहार में रहे, दस लाख रिक्तियों को रोक कर रखे वो, मात्र सत्रह महीना में वो नौकरी का सारा कोर्ट का जजमेंट हो गया क्या सत्रह महीने में? सत्रह महीने में वो नौकरी दी गई पांच लाख, जिससे अगर एक परिवार का पांच भी सदस्य होगा, पच्चीस लाख लोगों को फायदा तो हुआ। जब हम ये काम कर रहे हैं और, और बिहार की जनता ही नहीं देश की जनता उस पर नजर बनाए हुए है। आपने बगल के राज्य में देखिए, जो बुलडोजर राज की चिंता का काम करते हैं, वहां बिहार में बुलडोजर से फूल बरसाए जा रहे हैं। जिस नेता को लोग देखने के लिए रात के दो दो बजे तक जगे रहे, आप कहते हैं कि उनका नौकरी देना और उनकी बात कहना, और जहां तक लालू जी की बात है, तमाम तरह का भ्रम फैलाएंगे।
राबड़ी देवी जी के शिक्षा पे सवाल ज़रूर उठाएँगे, उमा भारती का नहीं पूछेंगे, प्रधानमंत्री की शिक्षा क्या है नहीं पूछेंगे। और बिना जो स्कूल ड्रॉप आउट है भारतीय राजनीति में, आप देखे होंगे कामराज जी का उदाहरण है, स्कूल ड्रॉप आउट कामराज जी मुख्यमंत्री के रूप में क्या किया था वो सब जानता है। तो जहां पे जो सवाल पूछना है वो नहीं पूछेंगे।
मैं उत्तर दूं?
सवाल
ठीक है, एक सेकंड रुक जाइए, एक बार ये लॉन्ग फ्रेम दिखा दीजिए जिसमें तमाम बच्चे दिख रहे हैं। आप में से कितने लोग फर्स्ट टाइम वोटर्स हैं, हाथ उठाइएगा। एक सेकंड, ये सभी लोग मतलब हैं, बहुत कम लोग हैं जो नहीं हैं। आप में से कितने लोगों को ये बात अटपटी लगी कि पीएम के फैमिली के बारे में उनके बच्चे हैं या नहीं है, ये सवाल पूछा जाए? कितने लोगों को ये बिल्कुल इररेलेवेंट और बेकार लगा? <clears throat> नवल जी,
नहीं लग सकता है। देखिए, अगर मुद्दे को आप समझने का कोशिश करें तो उसमें कोई झूठ नहीं है। उनके संतान पे सवाल पूछना और जो बार बार हिंदू नहीं नहीं बिल्कुल समझ में आया।
ये क्या कह रहे हैं समझ में आया कि नहीं आपको?
नहीं नहीं, आप बिहार के युवा क्या कर रहे हैं वो भी आपको समझ लेना चाहिए।
समझ गए ना? ठीक है। हाँ नहीं, अब ये सैंपल अलग नहीं होता कि बिहार का युवा कुछ और सोचेगा, यहाँ का युवा कुछ और सोचेगा, कहीं का युवा जो सोच रहे हैं उसको बाय एंड लार्ज समझिए, किसी को इंटरेस्ट नहीं है इस चीज में।
उन, उन्होंने सबने सुना उस दिन। नहीं नहीं नहीं, बिल, नहीं ये बिल्कुल।
अरविंद जी,
हम ये कह रहे हैं कि लालू जी सिर्फ यहीं तक सीमित नहीं रहे, उससे आगे निकल के उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री पर एक एक अरे एक सेकंड सुनिए, एक सेकंड सुन तो लो, सुन तो लो पहले,
अरे आप लोग तो हाथ समेट रहे हैं इतना, इनको समझ ही नहीं आ रहा कितनी सीटें देनी है। अच्छा, कितनी सीटें चाहिए इस चिराग जी को?
आप लड़ाई लड़वा के ही
पहले सुन लो ना।
चचा से
नहीं सुनना
मानेगी है, हम
चचा
चाहते,
और मंच पे नहीं बैठा रहे
लोग तो पूछे दोनों।
नहीं सुनना चाहते,
एक
हैं, सीट की बात कर रहे
मत सुनिए।
चचा जी से प्रॉब्लम खत्म हुई कि नहीं हुई?
हम ये कह रहे नहीं, लालू जी ने, लालू जी, अभी उस पर भी आ रहा हूं सब, उस पर भी आऊंगा।
पशुपति पारस देने को तैयार है कि नहीं हाजीपुर सीट?
लालू जी खुद भ्रष्टाचारी हैं, कन्विक्शन है, दस दस साल की तीन मुकदमों में सजा है, अपील पेंडिंग है बस और बेल पे है।
आएंगे ना?
उन्होंने क्या कहा कि प्रधानमंत्री तो हिंदू ही नहीं है, मतलब खाली संतान तक नहीं रुके, खाली तंज कसने तक नहीं रुके, उन्होंने उनकी हिंदुज्म को चैलेंज कर दिया। तो ये सेल्फ गोल नहीं है क्या?
क्या बोला, क्या बोला बताइए तो
चुनाव के दिन
हैं।
सही।
बता तो दीजिए, एक दो सीट बढ़ जाएगा।
उन्होंने ये बोला कि प्रधानमंत्री मोदी हिंदू नहीं है। क्यों नहीं हिंदू? क्योंकि उन्होंने बाल नहीं कटवाए, ये बोला लालू जी ने।
उन्होंने बाल नहीं
ठीक
बाल क्यों नहीं
क्या बात
बोला, इसमें गलत क्या
कटवाए?
कर रहे हो आप?
बोला?
मतलब
बाल क्यों नहीं?
गलत क्या बोला?
ये बाल कटवाने से ये तय होगा
जो परंपरा है, प्रथा है, उसी की
बीच में ना बोले
एक
बात किया उन्होंने।
अंजना जी, ये गलत है भाई।
सेकंड है, हाँ हाँ हाँ, मतलब हम इस सीरियस मामले को, जो आदमी का खुद का रिकॉर्ड गंदा है, खुद कन्विक्टेड है, खुद चारा घोटाला करके खा गया पैसे, जनता के पैसे।
कौन सा गंदा है? अरे वो सब निफ्ट को निचली कोर्ट में है, सुप्रीम कोर्ट से बरी हो गए हैं अब डीए केस में।
एक सेकंड, एक सेकंड, क्या
मैं थोड़ा
अब बार बार
झूठ बोल रहे हैं यार, क्या झूठ
कानूनी में बता दूं,
एक ही बात बोलते
बोल रहे हैं,
वो भी
रहते हैं,
क्यों झूठ बोल रहे
अधिवक्ता
एक ही
हैं,
है,
बार बार बार
चलिए, कितने लोग सवाल
तो
रिपीट करते रहते
पूछना चाहते हैं? आइए जल्दी
क्यों झूठ बोले जा रहे
हैं,
से आइए, यहाँ से आप पूछिए।
हैं? दस दस साल की तीन बार सजा हुई है तीन मुकदमों में।
सब खारिज हो जाएगा।
मेरा सवाल बीजेपी के प्रवक्ता से है। जैसे सात मार्च को हमारे प्रधानमंत्री जम्मू कश्मीर में विजिट के लिए गए थे, तो उस उस विजिट के वजह से जम्मू कश्मीर में पढ़ रहे टेंथ के क्लास के बोर्ड का एग्जाम पोस्टपोन किया गया। क्या हमारे प्रधानमंत्री के लिए इलेक्शन कैंपेन ज़्यादा ज़रूरी है या हमारा एग्जाम, क्योंकि हमारे यूथ का एग्जाम, और क्योंकि उन्होंने परीक्षा पे चर्चा जैसे कार्यक्रम भी शुरू किया है, तो क्या ये सिर्फ वोट के लिए किया उन्होंने?
इलेक्शन अनाउंस होने वाले हैं।
देखिए, ऐसा है, बहुत सम्मान के साथ कहूंगा, प्रधानमंत्री जी के लिए सबसे पहले आता है तो युवाओं का भविष्य आता है। और जब से अनुच्छेद 370 को हटाया गया, पांच साल में पहली बार प्रधानमंत्री जी वहां गए हैं। ये बिल्कुल सही बात है, कई बार सुरक्षा कारणों की वजह से असुविधा हो सकती है, लेकिन एक बड़ी तस्वीर भी है। तस्वीर ये है कि जहां बच्चों के हाथ में पत्थर होता था, आज उनके हाथ में पुस्तक है। बड़ी तस्वीर ये भी है कि निन्यानवे प्रतिशत कमी आई है पत्थरबाजी में, सत्तर प्रतिशत आतंकवादी जो वहां पे वारदातें होती थी उनमें कमी आई है। और मैं इतना ही कहूंगा कि सबसे ज्यादा चिंता अगर किसी को है, सारे जितने हमारे बच्चे हैं जिनकी परीक्षाएं हैं, तो प्रधानमंत्री को है। आपने नहीं देखा होगा किसी भी देश का प्रधानमंत्री या भारत में भी इससे पहले बच्चों के लिए परीक्षा पे चर्चा कोई व्यक्ति करे, पिता तुल्य होके, वो है तो नरेंद्र मोदी जी हैं, लेकिन फिर भी किसी को असुविधा हुई है तो मैं यही कहूंगा कि आप बड़ी तस्वीर देखेंगे तो हर नागरिक थोड़ी सी असुविधा सह लेगा।
हम्म, पहले मैं सबको नमस्कार बोलना चाहूँगा। तो मेरा ये क्वेश्चन है कि जो परिवारवाद आप बोल रहे हैं कि इंडिया हमारा परिवार है, तो इंडिया में तो हिंदू मुस्लिम सब आते हैं, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि जो बीजेपी होती है वो केवल हिंदुओं के लिए ही मतलब, और जो मुस्लिम्स जो होते हैं उनको एक बहुत ही इमेज उनकी बना के रखी है कि वो टेररिज्म ग्रुप से हैं, ये हैं वो हैं। तो मेरा यही क्वेश्चन है कि वो आप ऐसा क्यों है?
जवाब दीजिए गौरव। अच्छा, एक और सवाल ले लेते
धन्यवाद।
जी।
देखिए, सौ प्रतिशत मैं सहमत हूं कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हम सब आपस में भाई भाई।
हैं। एक और सवाल।
और मैं आपको एक तथ्य बताता हूं, ट्रिपल तलाक आप मानेंगे यहां की गलत है भाई, एक महिला की अस्मिता की बात है। जो अपने आप को मुस्लिम पार्टी बताती थी कांग्रेस पार्टी, वो कुछ नहीं कर पाई। नरेंद्र मोदी जी ने उसे अपराध बनाया।
तो आप, आप, आप मुस्लिम पार्टी हो गए क्या?
बीच में नहीं, बीच में नहीं, ये Rahul Gandhi ने, बीच में मत बोलिए अंजना जी, मैं रिक्वेस्ट करूंगा, मैं लिखता हूं अपनी बारी में बोलता हूं, अच्छा ही पढ़े लिखे ऐसे ही करते हैं भाई।
ये बता दीजिए, ये जो आप महिमा मंडन कर रहे हैं आप।
Rahul Gandhi की ट्रेनिंग का इस्तेमाल यहां मत करिए प्लीज।
हाँ ठीक है।
हाँ देखिए, दूसरी बात, दूसरी बात, एक चीज, जितनी सरकारी योजनाएं आई हैं, उज्ज्वला योजना हो, स्वच्छ भारत हो, करीब 35 से 37 प्रतिशत भागीदारी मुसलमानों की है, इसलिए उनको भी आगे बढ़ाया जा रहा है।
इतना पढ़ने के बाद इतना पेपर देखना
लेकिन अगर कोई ये कहेगा अफजल गुरु हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा है, तो फिर उसको अफजल गुरु को फांसी की सजा हुई थी, पीएफआई पे बैन लगा था, क्योंकि किसी अपराधी का, आतंकवादी का धर्म नहीं होता, यह सिखाया नरेंद्र मोदी जी ने, और हम इसी राह पे आगे बढ़ेंगे।
अंजना जी, अंजना जी, एक दस,
धन्यवाद।
एक, एक सच सबको जान लेना चाहिए। कहते ना थोथा चना बाजे घना।
तो भारतीय जनता पार्टी एकमात्र राजनीतिक दल है, मैं हर डिबेट में इस बात को कहता हूं, हर बार आपको सुनना चाहिए, जिसने घोषित आतंकवादियों को अपनी राजनीतिक सत्ता की भूख मिटाने के लिए टिकट दिया है। सैफुल्ला फारूक, गूगल कीजिएगा आप, जो दुर्दांत आतंकवादी था, पंडितों का हत्यारा था, 10 साल जेल काटी भारतीय जनता पार्टी ने वार्ड नंबर 33 से उसको टिकट दिया।
भाई क्या किया कश्मीरी पंडितों के लिए आपने? हमने किया, आपने तो कुछ नहीं किया।
तारिक अहमद मीर जम्मू कश्मीर का घोषित आतंकवादी था, पाकिस्तान से हथियार सप्लाई करता था, विधानसभा का चुनाव इन्होंने लड़ाया। तालिब हुसैन हमारे देश के गृह मंत्री के पीछे मंच साझा करता है, गांव वाले पकड़ते आतंकवादी था।
अच्छा, अनुच्छेद 370 बहाल करेंगे कि नहीं ये पूछ लीजिए। चलिए, आज सारे देश की जनता को पता चल जाए।
रियाज अटारी जो कन्हैया लाल का हत्यारा था, भारतीय जनता पार्टी का
एक सवाल है,
मैं मैं पूछ लूँगी
कार्यकर्ता था वो।
पूछ लीजिए, अनुच्छेद 370 जो है बहाल करेंगे या नहीं, बताइए।
तो जिन लोगों ने आतंकवादियों को आतंकवादियों को टिकट दिया
आप पढ़ना बंद कर दिया।
स्पष्टीकरण करने की हिम्मत नहीं होगी, अभी बाहर खड़े हो,
हो, जिस भारतीय जनता पार्टी के नेता ने अफजल गुरु के लिए कहा हो कि उसको न्याय का पर्याप्त अवसर नहीं मिला, वो भारतीय जनता पार्टी
बाहर खड़े होंगे अभी, पूछ लीजिए आप अंजना जी, सवाल ठीक है कि नहीं?
ठीक है।
हमको
अभय जी, अभय
अनुच्छेद
जिसने छोड़ा।
जी, अनुच्छेद 370 पर आप लोगों का क्या स्टैंड है?
370 बहाल करेंगे या नहीं? हाँ, स्टैंड बताइए।
अनुच्छेद 370 पर कांग्रेस पार्टी ने ऑफिशियली रिजोल्यूशन पास किया है, जो हमने कहा है कि स्टेटहुड की मांग करते 370 हटा दिया आपने।
हाँ, नहीं बहाल करेंगे या नहीं ये पूछ रहे हैं।
सुनिए, नहीं नहीं नहीं,
एक सेकंड प्लीज,
हाँ,
बिल्कुल नहीं।
बीच में नहीं,
हमने कहा है रिजोल्यूशन,
उन्हें समझ नहीं आ रहा, कंफ्यूज हो गए बेचारे।
वो बता रहे
रिजोल्यूशन पास करके हमने कहा है कि पूरे राज्य का दर्जा जम्मू कश्मीर को दीजिए।
अनुच्छेद
उसका
300,
370 बता रहे हैं, एक सेकंड।
370 से क्या लेना देना? अरे भैया, Rahul Gandhi जैसी बातें मत करिए आप।
एक मिनट, आज देश को ये एक मिनट सुन लीजिए।
अनुच्छेद 370 बहाल होगा या नहीं होगा ये बताइए।
ये कहते हैं, ये कहते हैं श्यामा प्रसाद मुखर्जी 370, 370 जब आया श्यामा प्रसाद मुखर्जी के हस्ताक्षर से आया।
हाँ, ये लीजिए, अब वहां पहुंच गए। आइए अब इटली चले भैया, पिज्जा खाना है, चाइना चलेंगे हक्का नूडल खाने
370
गौरव जी
हैं।
को लेकर,
अरे 370 बहाल करेंगे या नहीं?
प्लीज, गौरव जी
370 को लेकर देखिए
नहीं, सवाल का उत्तर नहीं मिल रहा।
पूछ रुकिए ना।
फ्रस्ट्रेशन। अब आप, अब आप देखिए आर्टिकल 370 को लेकर शिकायत जम्मू कश्मीर के लोगों से कांग्रेस की ये थी कि हमने स्केलेटन कर दिया, हमने 47 अमेंडमेंट किए थे, हमने आर्टिकल
हाँ, अब आप देखिए, ये लीजिए। अच्छा, लोगों से शिकायत थी, लोगों से।
अनुच्छेद 370 इन्होंने हटाया है, हटा रहेगा या अगर आप आते हैं तो वापस लाएँगे?
356 की बिल्कुल हटा, हट, वो हटा ही रहेगा, लेकिन पूरे राज्य का दर्जा हम जम्मू कश्मीर को
हटा ही रहेगा। ठीक है, ठीक,
तो मेरा सवाल ऑपोजिशन से है कि डीएमके की तरफ से एक बयान जारी होता है जिसमें वो कहते हैं कि Hindi speaking people from UP and Bihar cleans toilet in Tamil Nadu.
देंगे आते ही।
तो आ, आप लोग जनरली वो लोग साथ जुड़ते हैं जिनकी सेम विचारधारा होती है, तो क्या कांग्रेस भी इसी माइंडसेट को दर्शाता है?
ठीक है, एक साथ जवाब दीजिएगा। हाँ
सर, मेरा सवाल ये है कि बजट सेशन में हेल्थ सेक्टर में आ, आप लोग खर्च करते हैं, but sir mental health sector में वन परसेंट से भी कम आ, आप लोग करते हैं, तो इस पे आप क्या कहना चाहेंगे?
श्री नरेंद्र मोदी एक संन्यासी हैं और एक संन्यासी में अगर इतनी क्षमता है कि वो बिना परिवार को लाके एक देश को इतना आगे बढ़ा सकता है, तो आपको उससे दिक्कत क्या है ऑपोजिशन को? और Rahul Gandhi और Rahul Gandhi
बेटा सर, बेटा,
संन्यासी
और रा,
बेटा आपकी नहीं, इनकी जानकारी ठीक कर, बिटिया की जानकारी संन्यासी नहीं है बेटा, उन्होंने
फिर अब ये क्या तरीका है? वो सवाल पसंद नहीं आया तो
और Rahul Gandhi और Rahul Gandhi
एफिडेविट दिया है इलेक्शन कमीशन में कि वो मैरिड है बेटा, वो मैरिड है, उन्होंने कहा है।
आप लोगों के लिए मंच होता है इनके विचार समझने का। अरे करेक्ट थोड़ी करना है, सवाल सुनिए ना।
हाँ मैं बता रहा हूं।
एक Rahul Gandhi, सॉरी Rahul Gandhi और लालू, लालू प्रसाद आपके तो परिवार भी है, उन्होंने क्या कर लिया अगर आप मोदी जी बात करते हैं तो?
एक साथ जवाब दीजिए।
मेरा सवाल विपक्षी से है कि उदयनिधि स्टेलिन ने एक स्टेटमेंट दिया कि जो सनातन धर्म है वो मलेरिया और डेंगू के समान है, इरेडिकेट सनातन धर्म। तो इसमें आप एक ऐसी बीजेपी को हराने के लिए एक ऐसी पार्टी के साथ भी जुड़ जाएँगे जो एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र में सनातन धर्म धर्म को बर्बाद करने की बात कर रहा है।
सर मेरा सवाल आपसे है, गौरव सर आपसे है कि सर कभी बात होती है राबड़ी देवी की तो कह देते हैं कि उन्होंने पढ़ाई नहीं की, पर जब जब बात पीएम मोदी पे आती है तो गुणवत्ता की बात आ जाती है। वही सारे वोट लूटने हैं हिंदुत्व के नाम पर, पर जब सवाल होता है कि हिंदू के बारे में बात क्यों की जा रही है तो ये दोहरी मापदंड की राजनीति कब तक चलेगी?
जहाँ तक बात दक्षिण भारत के प्रांतों द्वारा सनातन धर्म के संदर्भ का है, तो कांग्रेस पार्टी ने स्पष्ट किया है कि हम विभिन्न भाषा, भूषा, भेषज, धर्म, संस्कृति, संस्कार के लोग हैं, सबका समान आदर है, हम उस बात में बिल्कुल आस्था नहीं रखते। लेकिन क्या भारतीय जनता पार्टी को इस बात को कहने का अधिकार है? जब वो संजय निषाद जी को इस के बाद कि वो मर्यादा पुरुषोत्तम, नहीं नहीं, मैं मेरे तो बता दिया आपको, नहीं मैं बच्ची को ही कह रहा हूं कि सनातन धर्म में धार्यति इति धर्म, हमारा सनातन कहता है जो हमने धारण किया है, तो हमने संयम, सदाशयता, सहिष्णुता और क्षमा, जो सबसे बड़ा मूल है क्षमा, हम ऐसे लोगों को क्षमा करते हैं।
तो बीजेपी ने थोड़ी पूछा है, तो बच्ची ने पूछा। हाँ।
लेकिन मैं पूछना चाहता हूं, संजय निषाद जो भारतीय जनता पार्टी के साथ शामिल हुआ है, बाद में यह कह करके कि मर्यादा पुरुषोत्तम राम के पिता और उनकी मां, उन पर इतना घृणित आरोप लगाया कि राम उनके पुत्री नहीं है, उनके पिता से पैदा नहीं हुए, उसके बाद प्रधानमंत्री मोदी जी गले लगा लेते हैं। जीतन राम मांझी मर्यादा पुरुषोत्तम राम पर इतना घृणित बयान देते हैं, उसके बाद प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि ये अड़तीस दलों के हमारे नवरत्नों में से एक है।
वो नहीं आ पाएँगे,
तब क्या ये शोभा देता है भारतीय जनता पार्टी को?
गाड़ी अटक गई।
हम लोगों ने तो हम लोगों ने अपनी आस्था व्यक्त की है और राम जी का जो राज्य है उसकी अवधारणा को चरितार्थ करना चाहिए। राम वैभवशाली महलों में नहीं रहा करते थे।
ठीक है, दूसरा सवाल फिर वो जवाब देंगे। दूसरा सवाल दूसरा कि नरेंद्र मोदी जी का आप लोग कह रहे हैं परिवार नहीं है, फिर भी उन्होंने देश के लिए बहुत ज्यादा किया। नरेंद्र मोदी ने, उनका परिवार नहीं है फिर भी ज्यादा किया, और जो परिवारवाद की पॉलिटिक्स करते हैं उन्होंने क्या कर लिया, दोनों का नाम लिया उन्होंने।
मैं अपने अपने परिवार परिवारवाद पर मैं कहता हूं, अयम निजो परो व्यक्ति गणना लघु चेतसाम उदार चरिता नाम तु वसुदेव कुटुंबकम। ये सनातन का मूल मंत्र है जो हमारी लोकसभा के द्वार पर लिखा है कि उदार चरित्र वाले पूरी पृथ्वी को परिवार मानते। प्रधानमंत्री जी परिवार से इतनी घृणा क्यों करते हैं? और बिटिया मैं दुरुस्त करना चाहता हूं, मेरे प्रधानमंत्री तुम्हारे और मेरे संन्यासी नहीं है, शादीशुदा है, उन्होंने शपथ पत्र दिया है। सुन लीजिए, मेरी सुन लीजिए, मैं
क्या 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 एक सेकंड,
संन्यासी और ब्रह्मचारी जीवन का भी एक तरीका होता है जीने का, सबका यही नहीं होता कि वो शादी नहीं करेंगे। अगर हम हनुमान जी की बात करें, वो भी ब्रह्मचारी थे लेकिन उनकी भी पत्नी थी, तो तरीके होते हैं जीने के भी।
हाँ पत्नी नहीं बेटा, मिस
हनुमान। बहुत
हनुमान कौन पत्नी थी?
हनुमान जी की कोई पत्नी नहीं थी, क्षमा करना, आप सुन लीजिए। अब मैंने कोई प्रधानमंत्री व्यक्तिगत नहीं, जितने तुम्हारे उतने हमारे भी। देश के प्रधानमंत्री किसी राजनीतिक दल के नहीं है, उनके प्रति कोई प्रतिकूल टिप्पणी मैं नहीं करता।
मैं
लेकिन मैंने जो कहा है कि प्रधानमंत्री जी परिवार क्यों बोल रहे हैं, प्रधानमंत्री जी उनके दल में नहीं दिखाई देता, उनके दल तो ठीक है, उन्होंने जिससे साझेदारी की, ये एलजेपी खड़ी है, पूछिए। जब प्रधानमंत्री जी से हाउस में पूछा कि ये भी तो परिवारवादी है, रामविलास पासवान जी, चिराग पासवान जी, इसके बाद संजय निषाद जी, उसके बाद राजभर जी, उसके बाद अनुप्रिया पटेल जी, बोले लड़िए उनसे, मतलब आप साथ रखेंगे और हमको कहते परिवारवाद के खिलाफ लड़े, क्योंकि ये प्रधानमंत्री जी दोहरे मापदंड नहीं होते।
मैं उत्तर दूँ?
अपने दामन की सियाही तो मिटा लो पहले, हम पे इल्जाम लगाने वालों।
दोहरी पॉलिटिक्स पर अगला सवाल था जो आप लोगों से था कि एक, एक तो दोहरी पॉलिटिक्स पर सवाल यह है कि हाँ हिंदुत्व वाली बात आई, हिंदू आप करना चाहते हैं, लेकिन हिंदू पर कोई सवाल करे तो वो मंजूर नहीं है।
मैं बिल्कुल। हिंदुत्व वाली बात भी आई और मैं हाँ मैं उसको उत्तर दे दूँ। नहीं, मैं कुछ और कहूँगा। देखिए, सबसे पहले तो ये एक आपकी सोच है। जब नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बने उससे पहले कोई अगर ये कहे गर्व से कि मैं हिंदू हूँ तो ये नहीं कह सकता था। और आज की डेट में गर्व है हमें इस बात पे कि हम हिंदू हैं, क्योंकि हमारे कण-कण में भगवान राम है, हमारे रोम रोम में हिंदू संस्कृति है, लेकिन इनके रोम रोम में केवल रोम बसा हुआ है।
अरे सनातन क्या है, चलो आज मैं चुनौती देता हूं, सनातन को परिभाषित कर दे।
दो बीच में नहीं, मैं बीच में नहीं बोला। आप अंजना जी, आप प्लीज, जब आप शांत करेंगी तभी मैं बोलूँगा,
चलिए भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता को
प्लीज बीच
ये उचित नहीं है।
चुनौती देता हूं,
में, बीच में,
चार मिनट बोलते हैं
सनातन शब्द क्या
अरे
उसके बाद
है उसको परिभाषित कर दे।
आपके बीच में किसने बोला ना, मुझे नाम बताइए तो फिर
नहीं, मैं जब ये सनातन को ओन करते हैं
कोई नहीं बोला, लेकिन वो
आप भी मत बोलिए ना, मत
ना तो बीच
बोलेंगे, उनका हक है।
बोलिए सर।
भाई हम Rahul Gandhi के प्रवक्ता हैं, हम बीच में बोलेंगे, अरे मत बोलिए भाई, गलत बोल जाएँगे, एक लाख वोट कटवा के जाएँगे।
ये दायित्व दिया है, ये दायित्व देश की जनता ने दिया है, देश की जनता ने ये जिम्मेदारी दी है।
मैं बता रहा हूं, जितना चुप रहेंगे उतना फायदा रहेगा कांग्रेस पार्टी का। सुनिए, मेरे भाई ने जो कहा हिंदुत्व, पहली बात मैंने उत्तर दे दिया, गर्व है हमें कि हम हिंदू हैं, लेकिन नरेंद्र मोदी जी इस मुद्दे पे भी चुनाव लड़ रहे हैं कि हमने अनुच्छेद 370 को उठाया, हटाया। इस मुद्दे पे भी लड़ रहे हैं कि जब हमारे जवान बुलेट प्रूफ जैकेट मांगते थे तो गांधी परिवार वीवीआईपी चौपर लेता था, दो लाख तीस
क्या झूठ
पुलवामा कैसे हो गया?
हजार बुलेट प्रूफ जैकेट कोई लाया, नरेंद्र मोदी जी लाए।
झूठ बोलते हैं तो आवाज भारी
हम इस मुद्दे पे भी लड़ेंगे कि महिलाओं के लिए अगर आरक्षण संविधान संशोधन करके कोई लाया, उस व्यक्ति का नाम नरेंद्र मोदी है।
ये पुलवामा कैसे हो गया?
और हम इस मुद्दे पे भी लड़ेंगे कि आज युवाओं को अगर दिखाई देता है कि उनका भविष्य उज्जवल है, हमारा प्रधानमंत्री ईमानदार है, एक रुपया नहीं चुराएगा, गांधी परिवार की तरह नहीं लाखों करोड़ चुरा लिया आपके, तो इस मुद्दे पे भी हम लड़ेंगे।
अरे साहब पांच लाख अड़तीस हजार।
ये सारे मुद्दे हैं और इसीलिए जीत आश्वस्त है उस प्रधानमंत्री की जो ईमानदार है, जिस पे ये उंगली नहीं उठा सकते, जिसकी चादर बिल्कुल साफ है।
जी अ, जी ऑपोजिशन से पूछना चाहूँगा 2014 में आपने इन्हें चाय वाला बोला 2019 में चौकीदार बना दिया और अब क्या स्टैंडर्ड्स इतने गिर गए हैं आप किसी के पर्सनल फैमिली पे जाएँगे?
एक छोटा छोटा दो दो लाइन का
देखिए, हम हम इस आर्ग्यूमेंट में बेटा पढ़ने नहीं चाहते। ये डिफेंस मिनिस्ट्री ने अपनी वेबसाइट पर डाला था जो मोदी जी ने हटवा दिया। चीन भारत की सीमा में भा, भारत की भा,
लालू जी को बोला कि नहीं आपने कि इस आर्ग्यूमेंट में पढ़ना ही नहीं। लालू जी को बोला कि आर्ग्यूमेंट में पढ़ना ही नहीं चाहते।
नहीं, आज मैं इन बच्चों को कह रहा हूं भारत चीन की सीमा में घुसा है। ये मिंट स्ट्रीट मेमो की रिपोर्ट है कि नोटबंदी के कारण हिंदुस्तान का एमएसएमई तबाह हो गया, 60 लाख एमएसएमई परमानेंट बंद हो गए, जो आपकी बेरोजगारी का मूल कारण है। देश की प्रत्येक रिपोर्ट उठाकर देख लीजिए, ये 30 लाख
सिर्फ एक सवाल और पूछ लीजिए अंजना जी, बीच
अपने
रोजगार।
में नहीं टोका जाता,
मौके अपने मौके पर।
आपको हर दस्तावेज को ध्यान से देखिए, सरकार ने अवरुद्ध विकास की गर्त में देश को डाल
हाँ नवल जी, नवल जी जल्दी।
देखिए देखिए परिवार पर बात करना ये
दिया है, खोलकर आंखें देखिए
हाँ
कोई कोई शर्म की बात नहीं है। परिवारवाद पर तो आप बात करते रहे, हमने सिर्फ संतान की बात की तो आप उस पर घबरा गए।
ठीक है अरविंद जी, हाँ
और दूसरी बात ये दूसरी बात यह है कि आप नहीं नहीं आप एक
खाली परिवारवाद पे बात नहीं।
हाँ जल्दी बोलिए। हाँ
बस दस सेकंड, आप ये भी तो देखिए जिस परिवारवाद को खारिज कर रहे हैं उसका नेता किस स्तर का है और क्या काम कर रहा है। आपने देखा नहीं सत्रह महीना का रिकॉर्ड,
प्रधानमंत्री जो है खाली परिवारवाद तक सीमित नहीं है, परिवारवाद के साथ साथ भ्रष्टाचार की लड़ाई भी जारी है।
हम्म
किसके साथ।
और जब परिवारवाद की बात, एक सेकेंड, जब
इलेक्टोरल बॉन्ड,
बीच में मत बोलिए भाई,
परिवारवाद की बात करते हैं तो उनका
हाँ
डायरिया है।
तात्पर्य है भ्रष्टाचारी परिवार से, जैसे ये लालू परिवार है, ये मुलायम परिवार है, ये Rahul Gandhi परिवार है।
अब वो, वो, अब वो कौन परिवार है अजीत जिसको बहत्तर हजार करोड़ बोले थे वो कौन परिवार है और किस डर से आप छुपे हुए हैं?
एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, ये बेल पे है, ये सजा याफ्ता है।
आपको मंच पे क्यों नहीं बिठा रहे हैं?
हम ना सजा याफ्ता है, ना बेल पे है, ना कभी कोई छींटा पड़ा।
अच्छा, इलेक्टोरल बॉन्ड के डेटा जारी कर
ये देखिए,
आप बाहर निकल के
देंगे,
ये, ये है परिवारवाद और भ्रष्टाचार पे।
देखिए ना, आपको पता चल जाएगा। अरे
मैं अंजना जी
इलेक्टोरल बॉन्ड के डेटा जारी कर देंगे।
विपक्ष में आइए ना, आपको पता चल जाएगा।
हाँ हाँ हाँ।
सिर्फ दो लाइन
दो लाइन देखिए, फर्क मैं आपको दो लाइन में ही बता देता हूं। Rahul Gandhi ने कहा युवा नशेड़ी हैं, और नरेंद्र मोदी जी का ये, अब देखिए ये दिक्कत है, ये थोड़ा सा दिक्कत है ये
अरे बीएचयू में शराब पीकर बलात्कार किया है आपकी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने, जो
अभय जी,
वोमिट डायरिया।
प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र में,
अभय जी, अभय जी प्लीज सर, प्लीज जल्दी से, जल्दी से।
दवाई लाए हैं क्या? दे दें थोड़ा सा।
गौरव जी,
हाँ,
प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र में तो बोलना तो पड़ेगा।
गौरव जी, गौरव जी प्लीज बीच में नहीं।
दर्शक जानना चाहते हैं, नरेंद्र मोदी जी ये मानते हैं कि भारत को अगर विश्व में अग्रणी भूमिका निभानी है तो उम्मीद की नहीं यकीन की किरण कोई है तो युवा है आप लोग जो यहाँ बैठे हैं, और इसलिए हम लोग जीतेंगे।
अस्सी करोड़ को गरीब बना दीजिए।
आप देखिएगा, आप लड़ते रहिए मुझसे, कोई दिक्कत नहीं।
चलिए इसी के साथ आप सभी का बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। तालियों के साथ बहुत अभिनंदन आप सभी का। हल्ला बोल में इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए आज तक।